Welcome dear friends, इस वीडियो में हम कर रहे हैं एक बहुत ही मश्यूर कहानी, The Hare and the Tortoise, खरगोश और कछुई की कहानी Once a hare and a tortoise decided to have a race, एक बार एक खरगोश ने और एक कछुई ने फैसला किया कि वो दौड लगाएंगे खरगोश ने कहा, You are so slow, I am so fast खरगोश ने कहा कि तुम कितने सुस्थ हो, तुम कितना धीरे चलते हो, और मैं कितना तेज हूँ फिर कछुई ने खरगोश से कहा, Let us run a race up to the mango tree चलो दौड लगाते हैं उस आम के दरक तक इस बात को सुनकर खरगोश को बड़ी हसी आई और वो जोर-जोर से हसने लगा The race began, फिर race शुरू हो गई The hair ran with long leaves और जो खरगोश है, लंबी छलांगे लगाते हुए भागने लगा The hair came to a carrot patch और भागते भागते जो घरगोश हैं वो एक गाजर के खेट के पास आया Yummy! What lovely red carrots! और उसने कहा Yummy! कितने प्यारे लाल गाजर हैं The tortoise is far behind और कच्छवा तो मुझसे काफी पीछे है I'll eat a few carrots, मैं कुछ गाजर खा लेता हूँ But he ate a lot of carrots, लेकिन उसने बहुत सारी गाजर खा ली और वो कैसे खा रहा था? Crunch, crunch, crunch की आवास करता हुआ Then the hair came to a radish patch फिर जो खरगोश हैं वो एक मूली के खेट के पास आया Slurp, slurp वो आवास होती हैं जब हमारे मूँ में पानी आता है What juicy white radishes! क्या मज़ेदार मूलिया हैं! I'll eat only a few! मैं सिर्फ कुछ ही खाऊंगा! But he ate up quite a few! लेकिन उसने कुछ ज़ादा ही मूलिया खाली! और कैसी आवास निकाल रहा था वो खाते वक्त? Chomp, chomp, chomp! Then the hair came to another vegetable patch. फिर उसके बाद, खरगोश एक सबजियों की खेट की पास आया. Fresh leafy vegetables! और उसने कहा कि क्या ताजी हरी भरी सबजिया है! So good to eat! खाने के लिए कितनी अच्छी है! So he ate up quite a few और उसने फिर से कई सारी सबजिया खाली और खाते वक्त कैसी आवास निकाल रहा था? मंच, मंच, मंच! The hair was now too full. अब जो खरगोश हैं, उसका पेट बहुत भर गया था. He ran hoppity hop, hoppity hop. पहले वो कैसे भाग रहा था? Hop, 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 तेजी से भाग रहा था. लेकिन अब उसकी रफ्तार कम हो चुकी थी. इसलिए अब आवास कैसी आ रही है उसके भागने की? Hoppity hop, hoppity hop. He was feeling very sleepy. उससे बहुत नींद आने लगी थी. I'll take a little nap. उसने सोचा कि मैं एक छोटी से नीद ले लेता हूँ. He slept under a tree और वो एक दरख के नीचे सो गया. He slept on and on और वो सोता ही रहा. All this while, the tortoise didn't stop. और इस दौरान, कच्छुआ बिलकुल नहीं रुका. He walked on and on और वो चलता ही रहा. The tortoise reached the mango tree. फिर जो कच्छुआ हैं, वो आम की दरख की पास पहुच गया. The hare woke up और खरगोश जाग उठा. He ran to the mango tree और वो आम की दरख की ओद तौरने लगा. What did the hare see? लेकिन वहाँ पहुचने पर खरगोश नी क्या दिखा? हाँ हाँ हाँ, हमारा जो कच्छुआ हैं, वो हस रहा था. हाँ हाँ हाँ, slow but steady wins the race. और उसने क्या कहा? कि आहिस्ता ही सही, लेकिन चो मसलसल चलता है, वही दोड़ जीता है. इस कहानी का सबक क्या है? कि जल्दबाजी से कुछ नहीं मलता. सबर और महनत सही, हम मन्जिल तक पहुच सकते हैं. आहिस्ता और मसलसल महनत करने वाला ही काम्याब होता है. एसे और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सरूर सब्सक्राइब कीचे और वीडियोस को लाइक और शेर कीचे बाई बाई